दोस्तों, यदि आपके जिले में रश्मिरथी खंडकाव्य चलता है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपके पूरे पाँच अंक कन्फर्म कराने वाला हूं। प्लस रश्मिरथी खंडकाव्य से संबंधित जितने भी सवाल आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, पहले मैं आपको इस खंडकाव्य का सारांश बताऊंगा एकदम सरल शब्दों में, बेहतरीन शब्दों में। उसके बाद मैं इस खंडकाव्य के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 22 फरवरी से पहले पहले वीडियो को ध्यान से देखिएगा और 22 फरवरी को जाकर के छाप दीजिएगा, पूरे पाँच अंक आपको मिलेंगे, भले ही आप इस खंडकाव्य के बारे में अभी तक कुछ भी नहीं जानते। पूरा वीडियो आपको ध्यान से देखना है, एक एक चीज़ आपकी क्लियर होगी। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको ऐसे ही हाईलाइट हेडिंग डाल देना है काले पेन से और लिखेंगे रश्मिरथी। अगर सारांश पूछा जाएगा तो इस तरीके से लिखना है, चरित्र चित्रण अभी बाद में देखेंगे, ठीक है ना। रश्मिरथी खंडकाव्य दानवीर कर्ण के जीवन से संबंधित है, सबसे पहले आपको इतना लिखना है। ठीक है, इस खंडकाव्य का सारांश इस प्रकार है। ओके, अब देखिए आपको पहली हेडिंग डालना है प्रथम सर्ग और इसमें लिखेंगे कर्ण का शौर्य प्रदर्शन। अब देखिए, आपको कई बार ऐसा होता है कि भाई हमें सर्ग का नाम याद नहीं रहता। अगर ऐसी स्थिति आपके साथ बोर्ड एग्जाम में हो जाती है, आपको सर्ग का नाम याद नहीं आता, तो आप इसको लिखिएगा ही मत, केवल आप प्रथम सर्ग हेडिंग डाल के डायरेक्ट यहाँ से लिखना शुरू कर दीजिएगा, इसको कोष्ठक में लिखना ही मत, अगर याद रहे तभी लिखना, ठीक है, डाउटफुल काम मत करना। इसमें लिखेंगे इस सर्ग में कर्ण के प्रारंभिक जीवन का वर्णन है। कर्ण कुंती के गर्भ से कौमार्यावस्था में उत्पन्न हुए थे, ठीक है, इसलिए कुंती ने समाज के डर से उसे नदी में बहा दिया। ओके, सूत जाति के व्यक्ति द्वारा पाले जाने के कारण वह सूत पुत्र कहलाया। एक बार द्रोणाचार्य ने शस्त्र कौशल प्रतियोगिता का आयोजन किया, जिसमें कर्ण भी सभा में पहुंच गया और अर्जुन को द्वंद्व युद्ध के लिए चुनौती दे दिया। किस युद्ध के लिए? द्वंद्व युद्ध के लिए। और कृपाचार्य ने कर्ण को सूत पुत्र जानकर उनसे बोले कि अर्जुन से अर्जुन से समता करने के लिए तुम्हें कहीं का कहीं का राज्य प्राप्त करना चाहिए। यानी अगर तुम अर्जुन से युद्ध करना चाहते हो तो तुम सूत पुत्र हो, इसलिए तुम्हें कहीं ना कहीं का राज्य प्राप्त करना चाहिए, तभी तुम अर्जुन से युद्ध कर पाओगे, अन्यथा तुम अर्जुन से युद्ध नहीं कर सकते, क्योंकि सूत पुत्रों को हम अपने यहाँ स्थान नहीं देते। ठीक है, उन्होंने ऐसा बोल दिया, तुम्हें कहीं का राज्य प्राप्त करना चाहिए। तभी दुर्योधन था जो ऐसी बातें सुन रहा था, तो उसने किया क्या कि कर्ण को अंग देश का राजा बना दिया। कहाँ का? अंग देश का, ठीक है, जिससे कर्ण प्रसन्न होकर दुर्योधन का परम मित्र बन गया और यहीं से कर्ण और दुर्योधन की मित्रता स्टार्ट हो गई। इतना आपका प्रथम सर्ग का सारांश हो गया। अब देखिए बोर्ड एग्जाम में अगर प्रश्न आ जाए कि रश्मिरथी खंडकाव्य के प्रथम सर्ग का सारांश लिखो, तो आपको केवल यहाँ से स्टार्ट करना है और मित्र बन गया तक आपको केवल लिखना है, ध्यान देना, ठीक है, मित्र बन गया तक आपको केवल लिखना है, आगे की चीज़ें भूल जाना है, ठीक है। अब देखिए अगर पूरे खंडकाव्य का सारांश पूछेगा तो इसी को थोड़ा संक्षेप में करके आप लोग लिखिएगा।
अब देखिए दोस्तों, अब आपको अगली हेडिंग डालना है द्वितीय सर्ग। सर्ग का नाम याद रहे तो आश्रमवास लिख देना, अन्यथा कुछ भी नहीं लिखना, ठीक है। इसमें लिखेंगे, जब द्रोणाचार्य ने कर्ण को शिष्य नहीं बनाया तो कर्ण परशुराम के आश्रम में धनुर्विद्या सीखने के लिए जाने लगा, ठीक है। कहाँ जाने लगा? वो परशुराम के आश्रम में, ठीक है। वो नीच जाति के शिष्यों को शिक्षा नहीं देते थे, परशुराम भी नीच जाति के लोगों को शिक्षा नहीं देते थे, परंतु कर्ण के कवच और कुंडल देखकर उन्होंने उसे ब्राह्मण कुमार समझ लिया और शिष्य बना लिया, ठीक है। कुछ दिन बाद वो जान जाते हैं कि कर्ण सूत पुत्र है, जिससे क्रोधित होकर उन्होंने कर्ण को शाप दे दिया और कहा, मैंने तुझे जो भी विद्या सिखलाई है तू अंत समय में उसे भूल जाएगा, ठीक है, ध्यान देना। अब अगर दूसरे सर्ग का केवल सारांश पूछा जाएगा तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ही आपको लिखना है, ठीक है। और अगर पूरे खंड काव्य का पूछा जाएगा तो आगे भी लिखना है। अब आपको अगली हेड उसमें फिर आप जब पूरे का पूछेगा ना तो इतना बड़ा आप मत लिखिएगा, मेन मेन चीज़ें लिख देना। जैसे यहाँ से यहाँ तक आप एक दो लाइन इसका ले लिए, फिर एक दो लाइन इसका ले लिए, इस तरीके से आपको एग्जाम में बनाना पड़ेगा, ठीक है। तृतीय सर्ग हेडिंग डाल देंगे कृष्ण संदेश। इसमें डालेंगे कि कौरवों से द्वैत में, यानी द्वैत सभा में, यानी जुए की सभा में हारने के बाद, हारने के कारण पांडवों को बारह वर्ष का वनवास तथा एक साल का अज्ञातवास भोगना पड़ा, ठीक है। तेरह वर्ष बिताने के बाद पांडव इंद्रप्रस्थ लौट आते हैं। तभी श्री कृष्ण पांडवों की ओर से दुर्योधन, कर्ण तथा अन्य कौरवों के लिए संधि प्रस्ताव लाते हैं, परंतु कोई भी उनकी बात नहीं मानता और युद्ध करने की बात करते हैं, ठीक है। अब आपको अगली हेडिंग डालना है चतुर्थ सर्ग, कर्ण का महादान, ठीक है। इसमें लिखेंगे, इस सर्ग में कर्ण की दानवीरता का वर्णन है। जब तक कर्ण के पास कवच और कुंडल रहता तब तक उसे कोई मार नहीं सकता था, इसलिए इंद्र ने ब्राह्मण का वेश बदलकर कर्ण से कवच और कुंडल मांग लिया तथा उसने इंद्र को कवच और कुंडल दे दिया, ठीक है, जिससे प्रसन्न होकर इंद्र ने कर्ण को अमोघ शक्ति दिया, ठीक है। अब अगला सर्ग है पंचम सर्ग, इसमें है माता की विनती, ठीक है। इसमें लिखेंगे, इस सर्ग में कुंती कर्ण को समझाने जाती है और उन्हें उनका पूरा अस्तित्व बताती है। कुंती ने कर्ण को पांडवों का साथ देने के लिए कहा, परंतु कर्ण ने इनकार कर दिया, ठीक है, और कहा कि मैं अर्जुन को छोड़कर तुम्हारे किसी भी पुत्र को हानि नहीं पहुंचाऊंगा, ठीक है। अब आपको अगली अगली हेडिंग डालना है षष्ठ सर्ग। इस सर्ग का नाम है शक्ति परीक्षण। आपको याद आ जाए तो अच्छी बात है, ना आए तो इसको लिखिएगा ही मत। इसमें लिखेंगे, कर्ण अर्जुन को युद्ध के लिए ललकारता है, परंतु श्री कृष्ण ने अर्जुन को बचाने के लिए भीम पुत्र घटोत्कच को युद्ध भूमि में उतार दिया। घटोत्कच ने प्रलय मचा दिया, जिससे कर्ण को इंद्र द्वारा प्रदान की गई अमोघ शक्ति का प्रयोग घटोत्कच कर घटोत्कच पर करना पड़ा, ठीक है, जिससे कर्ण के पास अर्जुन को मारने के लिए कोई अच्छा शस्त्र नहीं बचा। ये उनके साथ छल किया गया, ठीक है। अगली हेडिंग आपको डालना है सप्तम सर्ग, इसका नाम है कर्ण का बलिदान। इसमें लिखेंगे, इस सर्ग में कर्ण और अर्जुन के युद्ध का वर्णन है, ठीक है।
कर्ण और अर्जुन को युद्ध में कर्ण के रथ का पहिया फंस गया, ठीक है। अर्जुन के युद्ध में कर्ण के रथ का पहिया फंस गया तथा वह सारी विद्या भूल गया, क्योंकि उसको श्राप मिला था कि जब तुझे ज़रूरत पड़ेगी तो ये तेरी विद्या पूरी जितनी मैंने आपको दिया है, परशुराम ने श्राप दिया था, वो तू सब भूल जाएगा, ठीक है, और भूल गया। अंततः अर्जुन ने कर्ण पर प्रहार कर दिया और वह मारा गया, ठीक है। यहाँ से यह खंड काव्य समाप्त होता है। केवल इतना बड़ा आपको इसका सारांश लिखना है। अगर देखिए पूरे खंड काव्य का अगर पूछेगा, पहली बात तो पूरे का पूछेगा नहीं, आपसे विशेष जैसे प्रथम सर्ग का, द्वितीय सर्ग का, तृतीय सर्ग का ऐसे पूछेगा तो आपको संक्षेप में लिख देना है। और जब पूरे का पूछेगा ना तो प्रथम सर्ग की एक दो लाइनें, द्वितीय की एक दो लाइनें, तृतीय की एक दो लाइनें, ऐसे ही करके सभी सर्गों की जो अभी मैंने आपको पढ़ाया एक एक दो दो लाइनें आप लोगों को लिख देना है, ठीक है, इस तरीके से। या फिर देखिए अथवा में आएगा जिसमें से एक चीज विशेष रहेगा चरित्र चित्रण। तो भाई सारांश अभी तक आपको नहीं समझ में आया तो टेंशन मत लो, आपको चरित्र चित्रण में रटवा दूंगा, एकदम बेहतर तरीके से दिमाग में छाप दूंगा। चलो अब चरित्र चित्रण देखते हैं। तो देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं चरित्र चित्रण पर। आपको सारांश समझ में नहीं आ रहा, टेंशन मत लो, क्योंकि देखो वाकई इस खंड काव्य का सारांश बहुत ज़्यादा बड़ा है, रश्मिरथी का सारांश बहुत ज़्यादा बड़ा है, इसलिए मैं आपको सुझाव दूंगा कि आप सारांश से ज़्यादा चरित्र चित्रण पर फोकस कीजिए। चरित्र चित्रण अगर आप तैयार कर लोगे तो सारांश भी नहीं फंसेगा, तो आप चरित्र चित्रण आसानी से लिख देंगे और पूरे अंक आपको मिल जाएंगे। चरित्र चित्रण में मात्र आपको एक डेढ़ पेज लिखना पड़ेगा बस, ठीक है। तो कैसे लिखना है, सबसे पहले आपको हाईलाइट हेडिंग डालना है, वो भी काले पेन से, ठीक है, या काले स्केच से। उसके बाद लिखेंगे रश्मिरथी खंडकाव्य के प्रमुख नायक कर्ण का चरित्र चित्रण इस प्रकार है, और ये हेडिंग भी आपको काले पेन से डालना है, ओके। इसके बाद लिखेंगे पहली हेडिंग दानवीर, इसमें लिखेंगे कर्ण एक दानी पुरुष था, उसके पास जो कोई जाता था कभी खाली हाथ नहीं लौटता था, ठीक है, ये उसकी खास बात थी। इंद्र को अपना कवच कुंडल देकर उन्होंने स्वयं इसका प्रत्यक्ष प्रमाण दिया है। वह कहता है कि चाहे पलट जाए पल भर में महाकाल की धारा, वीर कर्ण का किंतु न झूठा हो सकता प्रण प्यारा, ठीक है, ये आपको याद कर लेना है और ऐसे ही लिख देना है। अब आपको अगली हेडिंग डालना है तेजस्वी, इसमें लिखेंगे कर्ण सूर्य का पुत्र था, इसलिए सूर्य की ही भांति तेजवान था, उसके सामने बड़े से बड़े योद्धा टिक नहीं पाते थे। अर्जुन को मारने का प्रण लेने से उसके तेजस्वी होने का प्रमाण मिलता है, क्योंकि उसने प्रण लिया था कि मैं अर्जुन को मार के ही मानूंगा, और अपनी माता को ये वरदान भी दिया था कि या तो देखिए मैं अर्जुन को छोड़कर आपके किसी भी पुत्र को कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, उसने अपनी माता को कहा था ये बात, ठीक है। तीसरी हेडिंग आपको डालना है कृतज्ञ, इसमें लिखेंगे कर्ण के अंदर कृतज्ञता कूट कूट कर भरी है। कृष्ण ने कर्ण को युद्ध में पांडवों का पक्ष लेने के लिए बहुत समझाया, यानी बहुत कहा कि यार आप पांडवों की तरफ आ जाओ, कौरवों की तरफ मत जाओ, किंतु वह अपने मित्र दुर्योधन से छल करना उचित नहीं समझा, ठीक है, इससे उसके कृतज्ञ होने का प्रमाण मिलता है, ठीक है। अगली हेडिंग आपको डालना है अजेय योद्धा।
इसमें लिखेंगे कर्ण बहुत ही पराक्रमी योद्धा था, उसके युद्ध कौशल से सभी परिचित थे। ओके, अजय योद्धा का मतलब जिसको कोई न जीत सके, ठीक है। अर्जुन के वध की उसकी प्रतिज्ञा को सुनकर पांडवों में डर उत्पन्न हो गया था। अर्जुन ने शस्त्र कर्ण का प्रहार किया, इससे कर्ण के पराक्रमी होने का प्रमाण मिलता है। अब आपको अगली हेडिंग डालना है दृढ़ प्रतिज्ञ। इसमें लिखेंगे कर्ण ने जो भी प्रण किया उसे पूरा किया। अर्जुन का वध होने तक उसने दान का व्रत लिया था, जिसे उसने अपने कवच कुंडल देकर भी पूर्ण किया। कर्ण ने कुंती को चारों भाइयों की रक्षा का वचन दिया था, जिसे भी उसने पूरा किया, ठीक है। इतना आपको लिखना है इनका चरित्र चित्रण। लास्ट में आप लोग लिखना चाहते हैं तो एक हेडिंग और डाल लेना, ठीक है। यहाँ पे निष्कर्ष हेडिंग डाल देना। इतना आपको लिखना है जरूर, जो मैं बता रहा हूँ इसको जरूर लिखना, ठीक है। मैं लिखने को भूल गया हूँ। निष्कर्ष हेडिंग डाल देना और लिख देना इस प्रकार हम कह सकते हैं कि, ओके, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कर्ण एक, कर्ण एक, और फिर अभी तक जितने भी हेडिंग डाले हैं, जैसे दानवीर हो गया, दानवीर हो गया, कृतज्ञ हो गया, ठीक है, साहसी हो गया, ठीक है, अजेय योद्धा हो गया, ठीक है, अजेय योद्धा हो गया, एवं दृढ़ प्रतिज्ञ पुरुष था। इस तरीके से आपको पूरा चरित्र चित्रण लिखना है। पांच अंक आपका कोई भी नहीं काट सकता, मैं ये गारंटी के साथ कहता हूँ। बस ऐसे आपको एग्जाम में लिख करके आना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को भर भर के लाइक करो, दोस्तों के पास शेयर करो। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।